अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अबरार है, मैं कर्नाटका कोलार डिस्ट्रिक्ट से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि मेरा बिज़नेस है अल्हम्दुलिल्लाह जो हलाल है, अगर कोई बंदा मेरे बिज़नेस में Investment करना चाहता है तो क्या मैं उसे फ़िक्स्ड रिटर्न दे सकता हूँ, जैसे प्रॉफिटेबल पे कुछ परसेंटेज, जैसे कि टेन परसेंट, अगर वो हज़ार रुपये मेरे बिज़नेस में इन्वेस्ट कर रहा है तो मैं उसको हर मंथ सौ रुपये प्रॉफिट दे सकता हूँ, वो फिक्स्ड होता है। उसी तरह लॉस को भी, तो क्या मैं ये बिज़नेस, ये इन्वेस्टमेंट ले सकता हूँ उन, उन लोगों का जो भी Investment करना चाहते हैं, और मेरा ये परसेंटेज देना क्या सही है? आप इसका आंसर दीजिए। जज़ाकल्लाह खैर।
ये हमारे अबरार भाई हैं, इनका सवाल ये है कि मैं हलाल कारोबार करता हूँ तो क्या किसी से पैसा लेके यानी कोई इन्वेस्ट करना चाहे तो इन्वेस्ट ले सकता हूँ, इस शर्त पर कि एक फ़िक्स उनको नफ़ा दूंगा, यानी मुतय्यन उनको नफ़ा दूंगा, नफ़ा में भी और नुकसान में भी एक ख़ास लिमिट है, तय करके शरीक करना चाहते हैं। तो देखिए, अगर आपने किसी से पैसा लिया, इन्वेस्ट लिया है, तो वो इन्वेस्ट जहाँ पे होगा वहाँ से नफ़ा आएगा या नुकसान होगा, दोनों में आप शरीक कर रहे हैं तब तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आप पैसा लेके उसी पे आप एक नफ़ा बांध रहे हैं कि आपने हज़ार रुपया दिया है या आपने एक लाख रुपया दिया है, तो हर मंथ आपको इतना प्रॉफिट मिलेगा, तो ये मतलब पैसे पे नफ़ा देना ये ठीक नहीं है। बाकी वो पैसा आपने कहीं पे लगा दिया है तो लगाने के बाद जैसे आपका एक बड़ा अमाउंट है, उनका छोटा, तो उस हिसाब से आप एक परसेंटेज रख सकते हैं कि जितना भी नफ़ा आएगा उसका इतना परसेंट आपको मिलेगा, और लॉस होगा तो भी उसमें आप शरीक रहें। तो नफ़ा नुकसान में अगर आप शरीक कर रहे हैं, यानी जो तिजारत हो रही है वहाँ पे जो नफ़ा हो रहा है या नुकसान, वहाँ पे आप शरीक करें तो कोई मसला नहीं। लेकिन सिर्फ पैसे पे आप नहीं बांध सकते हैं कि आपने एक लाख रुपया दिया है तो आपको हर महीने मैं इतना इतना परसेंट नफ़ा दूंगा, चाहे वो तिजारत डूबे या कुछ भी हो, ऐसा आप नहीं कर सकते। उम्मीद है कि बात आपके लिए वाज़ेह हो गई होगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।